हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? I hope आप अच्छे होंगे। मैं हूँ सीमा और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक new recipe. आज हम बनाने वाले हैं सब्जियों का नाश्ता, वो कि बच्चों की सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। नाश्ता अगर आप बच्चों की टिफ़िन में भेजोगे तो वो टिफ़िन हमेशा खाली आएगा, इतना टेस्टी बनता है ये नाश्ता। देर ना करते हुए चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी से भी कम सूजी ली है। इसे हम एक बड़े बर्तन में ऐड कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम आधी चम्मच नमक। इसमें और कुछ भी नहीं डालेंगे, न तो सोडा डालेंगे और न ही दही डालेंगे। पानी डालकर इसका पेस्ट बना के तैयार करेंगे। इस सूजी का हमें पतला सा पेस्ट बना के तैयार करना है। पेस्ट हमारा ना तो ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा थिक होना चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी करके ही पेस्ट बनाए, ज़्यादा नहीं डाले एक साथ। जब हमारा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा, इसे 10 मिनट हम फूलने के लिए छोड़ देंगे। पेस्ट हमारा इस तरह का होना चाहिए। अब करेंगे हम आगे की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने फूल गोभी ली है। गोभी में से इस तरह से छोटे छोटे फूल निकाल लिए हैं और इन्हें अच्छे से धो लिया है। अब हमें इन फूल को ग्रेट करना है। पीछे का पार्ट होता है जो हटा देंगे। तो इस तरह का पार्ट हटाना है, सिर्फ आगे का पार्ट ही हमें कद्दूकस करना है। तो यहाँ पर मैंने सारी गोभी को ग्रेट कर लिया है। इसे ऐड करेंगे हम एक बड़े बर्तन में। तो और भी सब्जी है वो आसानी से मिक्स हो जाए और हमें मिक्सर बनाने में कोई दिक्कत ना हो। गोभी के साथ ऐड करेंगे हम दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ। और यहाँ पे मैंने एक गाजर को कद्दूकस कर लिया है, वो भी ऐड कर देंगे। लेंगे हम हरा धनिया। अगर आपके पास और भी सब्जी है वो डाल सकते हो, जैसे पत्ता गोभी, शिमला मिर्च। इन सब्जियों को हम अच्छे से मिला लेंगे। सूजी को भी रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं, ये भी अच्छे से फूल चुकी हैं। सूजी के बैटर को हम अब इन सारी सब्जियों के अंदर मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह का नाश्ता ना तो आपने पहले कभी बनाया होगा और ना ही खाया होगा। इस पेस्ट को हम सारी सब्जियों के अंदर अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और फिर अच्छे से मिक्स करेंगे। और हमें यहाँ पे जब तक मिलाना है जब तक ये सभी एक दूसरे से मिल नहीं जाते अच्छे से। ये बैटर रेडी है। अब यहाँ पे डालेंगे हम दो चम्मच बेसन। बेसन की जगह आप गेहूं के आटे का भी यूज़ कर सकते हो। बेसन को हम अच्छे से मिला लेंगे और डालेंगे हल्के फुल्के मसाले। तो आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और नमक हमने पहले से ही डाल रखा है सूजी के अंदर। इन सबको हम अच्छे से मिलाना है। अब चलते हैं हम अगले प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने तवे को गरम किया है और थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और एक चम्मच बैटर लगकर तवे के अंदर डाल देंगे। हल्का सा फैला लेंगे। हमें यहाँ पे इसे ज़्यादा बड़ा नहीं करना है क्योंकि ये सब्जियों से भरपूर है और सूजी बेसन कम है, इसलिए टूट भी सकता है। तो जब ये नाश्ता किनारों से अच्छे से उभर आए फिर इसे पलट देंगे, उससे पहले नहीं पलटना है।
तो यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लगाकर फिर इसे पलटे ताकि ये आसानी से पलट जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक साइड से कितना अच्छा क्रिस्पी सिका है। ऑयल लगाकर इसे दूसरी तरफ़ भी अच्छे से सेक लेंगे। ये सब्जियों का भरपूर नाश्ता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है और आपके बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आने वाला है। बन के रेडी हो चुका है, इसे निकालेंगे हम बाहर और इसी तरह से हम सारे चिल्ले बना के तैयार कर लेंगे। तो ये नाश्ता बनाने में हमें तीन से चार मिनट का टाइम ही लगेगा। इसे भी हम दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक लेंगे। तो इसे आप देख सकते हो कि कितना प्यारा लग रहा है ये दिखने में और सारी सब्ज़ियाँ ऐसे ही उभर के आ गई हैं और ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगने वाला है। तो ये फटाफट से बनकर नाश्ता हमारा तैयार हो चुका है। इसमें हमें ना तो दही और ना ही सोडे का यूज़ किया है, फिर भी ये नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट बना है और खाने में तो बहुत ही मज़ेदार है। फ्रेंड्स, आपको आज की रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपने और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। Thank you for watching.